नमस्कार, आपके साथ मैं रोहित कुमार, आप हैं news4Nation पर। साढ़े आठ का वक्त हो चुका है और आपको दिखा रहे हैं इस वक्त के ताजा रुझान बिहार को लेकर के क्या हैं। बिहार में कुल 40 सीटों में से 35 के रुझान आ गए हैं सामने, 26 पर आगे चल रही है आपको यहाँ पर बीजेपी अलायंस यानी कि एनडीए और 9 पर आगे चल रही है RJD. शुरुआती रुझानों के हिसाब से देखें तो पूर्णिया सीट पर पप्पू यादव आगे चल रहे हैं, इसके साथ साथ वैशाली सीट पर जो है मुन्ना शुक्ला आगे चल रहे हैं। ये तस्वीर निकल के सामने आ रही है। बिहार की छब्बीस सीटों की अगर बात करें तो उसमें पटना साहिब सीट से जो है रवि जो है रविशंकर प्रसाद आगे चल रहे हैं, नालंदा से जदयू प्रत्याशी आगे चल रहे हैं, नवादा से जदयू बीजेपी प्रत्याशी आगे चल रहे हैं, काराकाट से उपेंद्र कुशवाहा आगे चल रहे हैं। तो ये तस्वीर बिहार की है। देखिए कुल 40 सीटें हैं। साल 2019 के चुनावी नतीजों की बात करें तो वहां पर 40 में से उनचालीस सीटों को जीतने में कामयाब हुई थी एनडीए। एक सीट किशनगंज की हार गई थी और वहां पर कांग्रेस को फिलहाल शुरुआती बढ़त नजर आ रही है। बात यह है कि लगातार जो है आ, मीसा भारती जो है वो आगे चल रही हैं, जो कि पाटलिपुत्र सीट है बगल की। आ, राजीव प्रताप रूडी आगे हो गए हैं आपको सारण सीट से और रोहिणी आचार्य जो हैं वो फिलहाल पीछे चल रही हैं। ये तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं तमाम जगहों से। गया सीट से जीतन राम मांझी जो है फिलहाल आगे चल रहे हैं। ये स्थिति है पूरे बिहार की। आपको ओवरऑल स्क्रीन दिखाते हैं। देश के स्तर पर बात करें तो जो है एनडीए बहुत आगे जो है वो जाती हुई नजर आ रही है। करीब करीब अगर देखें तो एक ओवरऑल निकालते हैं तमाम स्क्रीन्स का तो वहां पर करीब करीब आंकड़ा रुझानों में शुरुआती जो रुझान है उसमें 230 प्लस जाती हुई नजर आ रही है एनडीए। जबकि दूसरी तरफ अगर देखें तो जो आ, जो एनडीए अलायंस है, आ, जो आ, जो इंडिया अलायंस है वो करीब करीब 115 से 125 के बीच में अलग अलग जगहों पर जो है वो आगे चल रही है। बिहार का पड़ोसी कह लीजिए एक तरीके से पश्चिम बंगाल, वहां पर 17 सीटों पर बीजेपी आगे हो गई है शुरुआती रुझानों में। तो बिहार के बगल में झारखंड है और झारखंड की अगर बात करें तो झारखंड में कुल 14 सीटें हैं, 12 के रुझान सामने आ गए हैं, 9 पर बीजेपी आगे चल रही है और 3 पर आगे चल रही है फिलहाल कांग्रेस। बिहार में 35 सीटों के रुझान, 26 पर जो है वो आगे चल रही है। पाटलिपुत्र सीट क्योंकि वहां पर एग्रेसिव पोलिंग हुई थी, हमारे संवाददाता वंदना ने थोड़ी देर पहले रामकृपाल यादव से बात की थी, उन्होंने कहा था कि जीत हार जो भी होगा वो स्वीकार है, जश्न नहीं मनाने जा रहे हैं। और ये स्थिति देखिए बनती हुई नजर आ रही है कि वहां पे मीसा भारती शुरुआत में जो है वो आगे जाती हुई नजर आ रही हैं, जो शुरुआती रुझान है। हालांकि बहुत शुरुआती रुझान है, जो तस्वीर साफ होगी वो करीब नौ साढ़े नौ बजे के बाद ही जो है एक तरीके से कहें कि प्रॉपर फिगर जो है वो निकल के आएगी कि कौन कहाँ से लीड ले रहा है, कितनी वोटों से लीड ले रहा है। लेकिन जो पोस्टल बैलेट की शुरुआती गिनती हुई है उसके हिसाब से अगर देखें तो आंकड़ा कुछ कुछ इसी तरीके से जो है तेजी से जो है वो बदल रहा है और पाटलिपुत्र सीट पर जो है रविशंकर प्रसाद आगे चल रहे हैं। जो जो सीटें हमने बताई थी कि थोड़ी जो फंसी हुई नजर आ रही थी उन उन सीटों के जो रुझान आए हैं उस हिसाब से ऐसा लग रहा है कि बिल्कुल उसी तरीके के रिजल्ट्स आते हुए नजर आ रहे हैं। आ, लगातार जो है आंकड़ा तेजी से स्क्रीन पर जो है बदल रहा है और इस वक्त जो है बिहार से चौंकाने वाली खबर सामने आ रही है कि जो नौ सीटें हैं उस पर आगे है फिलहाल RJD और अलायंस, जिसमें कांग्रेस, वीआईपी पार्टी और लेफ्ट की तीनों पार्टियां शामिल हैं। तो दूसरी तरफ जो बीजेपी अलायंस है जिसमें कुल जदयू के साथ जो है कुल बाकी के जो और तीन पार्टियां यानी कुल जो पांच दल हैं उसके हिसाब से देखें तो वहां पर 26 पर शुरुआती रुझानों में जो है आंकड़े ऐसे लग रहे हैं कि एनडीए को जो है वो काफ़ी पीछे जो छोड़ दिया है एनडीए ने इंडिया ब्लॉक को और तेज़ी से आगे बढ़ी। जैसे जैसे रुझान तेजी से बदलते जाएंगे, जो चुनावी नतीजे आएंगे, आपको पल पल की अपडेट देंगे news4Nation पर। नमस्कार।